नमस्कार दोस्तों, आपका Family Doctor डॉक्टर एपी। आज मैं आपको एक बहुत ही सीरियस बीमारी के बारे में बताने वाला हूं, Mental illness, मानसिक विकार के बारे में। पहले आप देखिए ये फॉलोइंग सीन।
बेचारा पागल हो गया।
अरे हम पागल नहीं हुए रे।
ये देखिए।
सारी दुनिया चांद पे जात है, हम सीधा सूरज पे जाब।
नहीं नहीं बेटे, सूरज तो बहुत गर्म होता है, वहाँ आग ही आग है।
अरे यही खातिर तो हम फैसला किए हैं कि हम सूरज में दिन में नहीं, रात में जाओ, रात में। <laughs>
अब बड़ी कलेजे में ठंडक तेरे और मार इसे।
अरे माँ, मैं कोई लोगों को।
हाँ दोस्तों, इस सीन में आपने देखा कैसे गोविंदा जी कुछ भी बड़बड़ा रहे थे, अंट शंट बात कर रहे थे, जो सच्चाई से दूर था, सच्चाई के परे था। इसी तरह मेरा एक पेशेंट 24 साल का नौजवान मेरे पास आया और कहने लगा, डॉक्टर साहब थ्री इडियट्स पहले मुझे मिला था, लेकिन मैंने ना बोल दिया, फिर आमिर खान ने वो पिक्चर किया, मैं समझ गया है ये मानसिक रूप से बीमार है। मैं उससे सुन रहा था, बात कर रहा था, फिर उसने कहा, डॉक्टर साहब मोना सिंह थी ना वो हीरोइन थ्री इडियट्स में, उसने मुझे प्रपोज किया था। मैंने बोला नहीं नहीं नहीं, मैं आपसे शादी नहीं करूंगा। मैंने उसको ना बोल दिया। उसने कहा फिर मोना सिंह बहुत दुखी हो गई। मैं बोला अच्छा, बहुत दुखी हो गई। बस दोस्तों मैं समझ गया इसको Psychosis है, मानसिक विकार, मानसिक रूप से यह पेशेंट सही नहीं है, ये बीमार है, Mental illness. ऐसे पेशेंट लोगों को Medicines की सख्त जरूरत है, Counselling की जरूरत है। पर हमारे देश में, इनफैक्ट वर्ल्ड में भी लोग समझते नहीं है, उनको लगता है कुछ ऊपरी बवाल है, भूत प्रेत आ गया है, भूत प्रेत। जाते हैं बाबाओं लोग के पास, बाबा लोग कहते भी हैं हाँ इसके ऊपर भूत है, और फिर हम पेशेंट को और सीरियस कर देते हैं। दोस्तों एक बात याद रखिए, अगर आप दवा नहीं देंगे तो ऐसे पेशेंट सही हो जाएंगे, लेकिन फिर से पहले ऐसा हो सकते हैं। ये बीमारी आती है जाती है, आती है जाती है, इसमें Medicines लगता है जिंदगी भर देना चाहिए, जिंदगी भर। जिंदगी भर का नाम लिया तो लोगों को लगता है कौन दवा खाएगा जिंदगी भर, है किडनी खराब हो जाएगा, लीवर खराब हो जाएगा। कुछ नहीं होता यार। साइकेट्रिक मेडिसिन से मानसिक विकार का जो दवा होता है उसके, उसको खाने से किडनी विडनी खराब नहीं होती है। हाँ, अगर ऑलरेडी किडनी खराब है तो भले आप दवा ना खाएं, दवा खाइए, वरना आपका पेशेंट सीरियस हो जाएगा। अगर आप हैं ऐसा, अगर आपके पहचान में कोई अगर ऐसा कर रहा है तो प्लीज उनको डॉक्टर के पास लेके जाइए, Family Doctor के पास, साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाइए, इलाज कराइए, जिंदगी भर इलाज लगेगा, क्योंकि ऐसे पेशेंट एक सीरियस बीमारी से जूझ रहे हैं। Psychosis बहुत डेंजरस है, वो रियलिटी में नहीं रहते हैं, वो अपनी ही दुनिया में रहते हैं।
मेरा जो पेशेंट था, मैंने उसको दवा दिया था अच्छे से, लेकिन वो बाद में छोड़कर चला गया कहीं पे, अब पता नहीं कहाँ है, कैसा है। उम्मीद है कि दवा लेता होगा जहां भी होगा, लेकिन ऐसे ही पेशेंट अंत में जाके Mental hospital में एडमिट करना पड़ता है, Mental hospital में। इसीलिए किसी भी भूत प्रेत के चक्कर में मत जाइए, किसी भी बाबा के चक्कर में मत जाइए, हाँ भूत है मैं झाड़ दूंगा, प्लीज सुधर जाइए, मेहरबानी करिए। कोई भूत वूत नहीं रहता, कोई भूत वूत नहीं रहता यार। मानसिक बीमारी किसी को भी हो सकता है। इसका मेन रीजन है जेनेटिक्स, अनुवांशिक, अनुवांशिक जिन जीन्स में होता है, जीन्स में, रगों में होता है, रगों में, यही इसका मेन कारण है दोस्तों। प्लीज समझिए, इलाज करिए, दवा करिए, पेशेंट की जान बचाइए। जिएगा जब तक जिएगा अच्छे से जिएगा, कुछ दिक्कत नहीं होगी, दवा चालू रखिए बस। दोस्तों आज का ये टॉपिक था Psychosis. गोविंदा जी का ये सीन दिखाया मैंने आपको, अच्छा एग्जाम्पल था, आप समझिए प्लीज। तब तक के लिए आपका Family Doctor आपसे विदा ले रहे हैं। नमस्कार।